संविधान निर्माता डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर हमेशा हमारी किसी भी समस्या में हमारे साथ खड़े हो जाते हैं। राष्ट्र निर्माण की कोई भी बात हो तो वे अपने नीति निर्धारण के साथ और अपने विचारों के साथ, अपनी समझ के साथ हम सब के आगे बिल्कुल प्रासंगिक बन जाते हैं। भले ही आज चौंसठ साल का वक्त बीत चुका हो, बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर हमारे बीच नहीं है, लेकिन उनके आ, समझ के रूप में, उनके विचारों के रूप में, उनके मार्गदर्शन के रूप में वे आज भी हमारे साथ हैं। पता नहीं बहुत सारे लोग उन्हें फलां समुदाय के नेता, फलां के मसीहा, इस तरह की बातें कहते हैं। लेकिन आपको बताएँ कि इस वक्त जब देश में किसान परेशान है और किसानों का एक बड़ा आंदोलन चल रहा है, किसान का परेशान होना ये कोई मात्र किसानों की परेशानी नहीं है, ये पूरे राष्ट्र की परेशानी है। किसानों की बड़ी जायज मांग है कि जिन फसलों को, जिस उत्पाद को वे कृषि से लेते हैं, उसका वाजिब दाम तय किया जाना चाहिए। अगर वो दाम तय है तो ये भी तय होना चाहिए कि इसे कौन खरीदेगा और कैसे खरीदेगा। वो जो खरीदा जाएगा उस पर कोई एक कानून बने। कानून होना चाहिए, लेकिन जो कानून बना वो कानून खेती, किसानी और उसका उत्पाद, इन सबको कारपोरेट के साथ जोड़ देता है, कारपोरेट के चंगुल में फंसा देता है, ये किसानों का मानना है। अब अगर किसान इस बात के लिए सरकार से संवाद कर रहे हैं तो निश्चित रूप से उनकी बात मानी जानी चाहिए, लेकिन वैसा नहीं है। किसानों को रास्ते पर आना पड़ रहा है, किसानों को रोकने के लिए, मतलब अपनी ही देश की पार्लियामेंट तक जाने के लिए उन्हें रोका जा रहा है। जेसीबी लगाकर रोड पे गड्ढे बनाए गए। तो अब देखिए कि जब हम इस वक्त इस तरह की परेशानी से जूझ रहे हैं, बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर इस परेशानी से कैसे निजात दिलाते हैं। बाबा साहेब की उम्र उस वक्त 27 साल की थी और तब उन्होंने एक बड़ा अच्छा शोध प्रबंध लिखा था खेती किसानी के उत्थान का, कि जो ग्रामीण जनजीवन है वो कैसे बदल सकता है। तो इस ग्रामीण जनजीवन को बदलने के लिए उन्होंने लिखा था कि छोटे किसान, उनकी समस्याएँ और उस पर उपचार। बाबा साहेब ये जो बताते हैं तो ये सिर्फ अपने शोध प्रबंध में नहीं लिखते हैं, वे इसे लेकर कोंकण क्षेत्र में एक उस वक्त बड़ी समस्या हुआ करती थी खोती जमीन की, और इस खोती जमीन के लिए बाबा साहेब ने एक बड़ा आंदोलन खड़ा किया। आप देखिए कि खोतों से मुक्ति के लिए बाबा साहेब ने 1928 में इस आंदोलन को खड़ा किए और उन्नीस सौ उनतीस में उन्होंने रत्नागिरी जिला किसानों की परिषद का आयोजन किया और ये इसकी अध्यक्षता बाबा साहेब अंबेडकर ने की। और फिर उसके बाद बाबा साहेब इस खोती की ज़मीन की समस्या को जो खत्म करना चाहते थे तो उन्होंने 17 सितंबर को खोती पद्धति खत्म करने के लिए एक बिल रखा मुंबई प्रांत विधिमंडल में। और फिर 10 जनवरी 1938 को मुंबई प्रांत विधानमंडल पर एक बड़ा विशाल मोर्चा निकाला, जिसमें लगभग पच्चीस हजार किसान शामिल हुए थे उस वक्त में। यह 1938 की बात। लेकिन बाबा साहेब जब ये चाहते थे तो ये सिर्फ कोंकण प्रांत की बात नहीं थी। बाबा साहेब समूचे देश की जो खेती किसानी है उसकी समस्या को किस दृष्टि से देखते हैं, ये नजरिया समझना बहुत जरूरी है। हम आज अगर देखें तो खेती किसानी की ओर चाहे फिर सरकार के लोग हो, सरकार में बैठे हुए लोग हो, या फिर चाहे किसान भी हो, ये उसे सिर्फ पेट भरने का साधन के रूप में देखते हैं। वो देखते हैं कि इससे हमें अनाज मिलता है। बाबा साहेब का ये दृष्टिकोण कभी नहीं रहा। बाबा साहेब का दृष्टिकोण था कि खेती को भी एक उद्योग की तरह देखना चाहिए, और फिर जब उद्योग की तरह देखा जाए तो फिर ये राष्ट्रीय आय का स्रोत भी बनेगा, क्योंकि हमारे यहाँ हम जानते हैं कि हम अपने देश को कृषि प्रधान देश कहते हैं और पूरी दुनिया में भारत कृषि प्रधान राष्ट्र के नाम से परिचित है। तो बाबा साहेब चाहते थे कि जो कृषि प्रधान राष्ट्र है उस कृषि प्रधान राष्ट्र की खेती ये राष्ट्रीय आय का मुख्य स्रोत बने। ग्रामीण जनजीवन जो है वो विकास का केंद्र है। आप समझिए कि जो छोटे-छोटे छोटे-छोटे उद्योग हैं जो गांव में चलते हैं, जो एक दूसरे पर निर्भर होते हैं, ये हमारे विकास का एक बड़ा स्रोत है और इसलिए एक उद्योग के रूप में खेती की ओर देखना चाहिए। ये बाबा साहेब की समझ थी। बाबा साहेब का मानना ये था कि यदि किसान सक्षम हो जाए तो फिर ग्रामीण जनजीवन में परिवर्तन होगा और राष्ट्र का भी विकास होगा।
अब सीधी भाषा में कहें तो बाबा साहेब खेती का राष्ट्रीयकरण चाहते थे। ये राष्ट्रीयकरण का मतलब क्या है? तो बाबा साहेब अपने इस निबंध में बड़ी अच्छी बातें रखते हैं। वो सिखाते हैं, बताते हैं, समझाते हैं, एक नीति निर्धारण करते हैं। उसका सार आपको बताते हैं कि बाबा साहेब ये चाहते थे कि कृषि और ज़मीन के राष्ट्रीयकरण और सामूहिक खेती के वे पक्षधर थे और राष्ट्रीयकरण करके वो चाहते थे कि सामुदायिक खेती को हमने अडॉप्ट कर लेना चाहिए और कृषि इसे हम राज्य उद्योग का दर्जा दे दें। वो ये भी चाहते थे कि जो भूमि अर्जित होगी, जो इकट्ठे होगी, उस भूमि को मानक आकार में बांटकर उसे गाँव के निवासियों के बीच उसको वितरित कर दिया जाए। क्योंकि अमूमन हम देखते हैं कि गाँव में भूमिहीन भी होते हैं और भूमि वाले किसान भी होते हैं। तो ये जो छोटी-छोटी ज़मीन वाले किसान हैं, इन सब की ज़मीनों को इकट्ठा करके सामूहिक खेती पर काम किया जाए, सामुदायिक खेती पर काम किया जाए। ये जो सामुदायिक सामूहिक खेती है, इस पर बाबा साहेब चाहते हैं कि ये खेती सामूहिक फार्म के रूप में बोई जाएगी, विकसित होगी और इससे उत्पाद भी होगा। और फिर वो कहते हैं कि ये जमीन का, इस जमीन का वितरण गाँव के निवासियों में जाति, धर्म, पंथ, इन सब के भेदभाव के बगैर किया जाए, ताकि देश में कोई ना जमींदार हो और ना ही कोई भूमिहीन रहे। किसी का पास बहुत ज़्यादा ज़मीन है, उसे लोगों को नौकर रखना पड़ता है। किसी के पास भूमि ही नहीं है, वो गाँव के उन बड़े आ, किसानों पर निर्भर होते हैं जिनके पास ज़मीन के बड़े टुकड़े हैं। बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर इस बात में, इस बात के लिए बड़े आग्रही थे। उनका कहना था कि इसके लिए सरकार बिल पास करें और कानून बनाए कि जिससे कौन सी फसलें ली जाए, ये जो सामूहिक खेती होगी इस पे कौन सी फसलें ली जाए, उनके सिंचाई की व्यवस्था कैसी होगी, उत्पादन की क्षमता कैसे बढ़ेगी, स्टोरेज की सुविधा क्या होगी, कृषि उत्पाद की बिक्री कहाँ और कैसे होगी और फसलों के भाव कैसे निर्धारित होंगे। अब इसके लिए स्पष्ट और निष्पक्ष कानून बनाए जाए कि जिससे जो अर्थशास्त्र का नियम है मांग और आपूर्ति, इसके अर्थशास्त्रीय नियम के आधार पर फसलों की किसानों को सही दाम मिले।
यह है बाबा साहेब की नीति। आज जब हम देखते हैं कि समूचे देश में किसान फसलों के दाम के लिए आंदोलन कर रहे हैं, यदि नियम और कानून इसके लिए बना दिए जाए कि कृषक का जीवन है, गांव का जीवन है, ग्रामीण जनजीवन है, वो आगे कैसे बढ़ेगा, तो ये बात ही संघर्ष की टल जाती है। लेकिन ऐसा हो नहीं रहा और किसान आज रास्ते पर है। इस परिप्रेक्ष्य में अगर बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर ने उस वक्त दी गई सूचनाओं का अगर हम पालन करें, उस पर ज़रा गौर करें, तो शायद ये समस्या बहुत जल्दी हल हो सकती है, क्योंकि बाबा साहेब की ये सूचनाएं और ये नीति निर्धारण आज भी प्रासंगिक है। बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर जब देश के पहले इरिगेशन मिनिस्टर बने, ये बात याद रखने वाली है कि बाबा साहेब जब देश के पहले इरिगेशन मिनिस्टर बनते हैं तो वो खेती किसानी के विकास के लिए कई निर्णय लेते हैं और उसको उन नियमों में शामिल करते हैं जो हमारे आचरण में आ जाए, जो व्यावहारिक भी हो। दूसरी बात आपको बताएं कि जब वे एनर्जी मिनिस्ट्री में मिनिस्टर बने तब उन्होंने एक ऊर्जा आयोग का गठन किया और ऊर्जा आयोग का गठन करने के बाद जब बिजली और पानी के निर्धारण की जब बात आई, क्योंकि खेती किसानी में ये बड़ा महत्वपूर्ण घटक होता है, ज़मीन और पानी। ये ज़मीन और पानी की बात जब आई तो इनके नीति निर्धारण की बात आई कि पानी जहां से बिजली आएगी, इस बिजली को अगर कहां पहुंचाया जाए, किसको प्राथमिकता दी जाए, तो निर्माणियों को प्राथमिकता देने से पहले उन्होंने खेती किसानी को प्राथमिकता दी और इस तरह से उन्होंने किसानों की समस्याओं का हल ढूंढने के लिए अपना नीति निर्धारण किया। अब आज भी हम लोग अगर इस समस्या से जूझ रहे हैं तो हमारे जो नीति निर्धारक हैं इस वक्त के, हमारे जो सरकार में बैठे हुए लोग हैं, शासन करता है, कृषि के विशेषज्ञ हैं, इन सब लोगों ने भारत रत्न बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर के इन विचारों को, इस मार्गदर्शन को एक बार फिर इसका अध्ययन करना चाहिए और इसका अध्ययन करके इससे क्या सुझाव मिलते हैं, उन सुझावों को अपने राष्ट्र के निर्माण के लिए और अपने राष्ट्र के नए निर्माण के लिए और अपने राष्ट्र के विकास के लिए इसका उपयोग करना चाहिए।